हलो दोस्तों मेरे नाम दानिया लारी और आज मैं स्टार्ट करने जा रहा हूं पाइथन टिटोरियल सीरीज हिंदी में हिंदी यह से जो इंटरेक्शन होगा हमारा वह थोड़ा चाहिंदी और इंग्लिश मिक्स होगा हम यहां पर लर्न करेंगे पाइथन फ्रॉंग वेरी ब बहुत सारे टॉपिक्स हैं जो मैं कवर करूंगा और उसको मैं यहां पर दिखाने नहीं जा रहा हूं कि क्या क्या टॉपिक्स हैं जैसे जैसे हमारा पाइथन टिटोरियल सीरीज आगे बढ़ेगा आप सारी चीज़ें वन बाइवन लर्न करते जाएंगे एक चीज़ की ग तो आप इसको बहुत आथानी से सीख लेंगे हर एक टॉपिक बहुत डीटेल में पढ़ाऊंगा बहुत बेसिक से स्टार्ट करके डीटेल तक जाओंगा चाहे वह कोई भी टॉपिक हो चाहे वह लेस्ट हो टपल हो सेट हो डिक्शनरी हो या फिर स्ट्रिंग है या फिर ब करेंगे इंटोडक्शन की पाइफन क्या है और क्यों सीखना चाहिए पाइफन का सेटप यान इंस्टॉलेशन का प्रोसेस और उसके बाद पाइफन में कोड कैसे एक्जिक्यूट करते हैं तो बहुत ब्रीप हमें इंटोड़क्शन हो जाए इसको फास्ट लेके चलेंगे सबसे पहले यह एक motivation होना चाहिए किसी more landwich कot see क्या जरूरत है उसा पाइफन को सीखना है तो पाइफन के मौटिवेशन के मैं कुछ points आपको बदाता हो मुझे लगता है कि काफी होगा आपको python सीखने और python को learn करने के लिए सबसे पहला कोश्टिन की पाइफन कहां कहां पर यूज होता है तो पाइफन आज की डेट में जितने भी मेजर कंपनीज जितनी भी बड़ी कंपनीज वो सारे के सारे इसको यूज करते हैं लिस्ट बहुत बड़ी है और आप इस स्लाइड में देख सकते हैं कि मैंने कुछ कंपनीज के नाम लिए हुआ है सबसे नंबर वान पर गूगल है गूगल का एक ऑपरेटिंग सिस्टम डिजाइन किया जा रहा है जो 2016 से वरकिंग में है प्रोग्रेस में है जिसका नाम है फूशिया जिसका मेजर पार्ट पाइफन में लिखा जा रहा है पा हाई लेवल पर यूज कर रहा है अगर आपके प्राने किसी और लैंग्विज से अगर आपका इंटरक्शन हुआ हो जैसे सी सी प्लस प्लस और जावा तो अगर उससे आप कंपेर करेंगे तो पाइफन बहुत एजी है लरन करने के लिए इसका कोड जो है वो जावा के कंप और यही जब आप कंपर करतें चlegt अब फैंस प жд यह नहीं से इरुए नहीं से और छांग हो जाता है और इसकी में असाण हो जाती है so what is python python की definition क्या है तो python एक programming language है बट इसके साथ कुछ और terms add करके इसके definition को और हम थोड़ाँ एक्स्टेंड करेंगे python is high-level programming language जानते हैं जैसे हमें पता है कि programming language को दो category में रखता गया low-level और high-level तो python जो है high-level programming language है interpreted है जब आप code लिखेंगे तो इसमें interpreter use होता है इंटर इंटराक्टिव और डाइनमिकली टाइब है और डाइनमिकली टाइब कैसे है इसको प्रोग्राम के तुरू समझाओंगा तो आप ज्यादा समझ में आएगा multi-paradigm programming language multi-paradigm means approach by which we solve any problem to write our to solve any problem and the approach that we follow to write the code तो हम जो approach use करते हैं python में python एक से ज्यादा आप्रोच उसको support करता है उसमें से एक अप्रोच है फंक्शनल आप्रोच प्रोच प्रोसीज्डल और object-oriented programming आप्रोच तो यह सारे paradigms कहलाते हैं तो यह multi-paradigm programming language है python open source है तो आपको free of cost available है आप इसको download करके और directly use कर सकते हैं python के पास बहुत सारी libraries available है जो जो इसको बहुत powerful बनाती है तो जैसे यहां पर देख लीजिए अगर आपको देख रहा हो तो यहां पर तीसरा जो point है that is python is rich in scientific computing तो इसके पास scientific calculation के लिए बहुत ज्यादा functions और बहुत सारी libraries available है जो इसको use कर सकते हैं python एक thought पर काम करता है जिसको हम कहते हैं कि जो आप सोचते हैं वहीं अपने code में लिखी आपको अलग से कुछ और करने की जरूरत नहीं है लाइक अगर जावा और csc++ की बात करें तो आपको पहले अपने according पूरा pattern design करना पड़ता है code लिखना पड़ता है function और यह सारी चीज़े डिजाइन करने पड़ती है पाइटन के अगर देखा जाए तो किस-किस फिल्ड में यूज होता है तो पाइटन आज की डेट में हर एक हर एक application हर टाइप के application development में यूज हो रहा है चाहे वह आपका जी वाई application हो वे वे application हो या फिर gaming है या फिर scientific calculation है या फिर molecular biology है natural language processing है सो इसके लिए यह कैसे इसको इतना जादा support करता है क्योंकि python के पास built-in libraries available है तो built-in libraries जो है उनको आप direct use कर सकते हैं कैसे use करते हैं जैसे-जैसे gradually हम इसको आगे बढ़ेंगे जैसे जैसे प्रोग्रामिंग आगे सीखेंगे वैसे-वैसे हमें समझ में आ जाएगा तो सब्सक्राइब एक ब्रिफ दिस्क्रिप्शन अबाउट पाइफन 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 वस डेपलेट बाइब बाइद गुलिव और राश्म इन नाशनल रिशर्च इंस्ट्यूट पर माथमेटिक्स और कंपेटर साइंस नेदर लैंड तो यह 1991 में डेवलप हुआ था बाइफन का नाम जो है वो किसी इस नेंग पर किसी इस पर नाम रखा गया है वें पाइफन का नाम एक सरकस का शो था जिसको मोंटी पाइफन किया करते थे सेवेंटीज के टाइम पे तो गिडिव वान रौसम जो है उनके फैन थे बहुत बड़े तो इस वज़े से उन्होंने पाइफन का नाम उनके नाम पे रखा था दाट इस तो पाइफन लैंग्वेज और यह open source से interpreted language है इसको scraping language भी कहते हैं क्यों कहते हैं बात की चीज़े वो देखेंगे functional और object oriented यह दोनों को support करता है तो अभी हमारा पूरा focus functional approach पर होगा हम इसके बाद learn करेंगे कि what is object oriented programming approach और कैसे implement करते हैं by using python गूगल जैसे मैंने आपको पहले बता है गूगल इसको यूज कर रहा है और उसका एक project है that is called fuchsia अगर आप चाहें तो इसको जाकर गूगल पर search कर सकते हैं और पढ़ सकते हैं कितनी डिमांड है python की इस time market में तो अगर आपको इसको देखना हो तो आप जाकर के indeed.com पर देख सकते हैं और अगर आप job print देखेंगे तो यह year 2012 से यह increasing order में ही है कि python की बहुत जादा market में demand है तो यह एक छोटा था introduction था python के बारे में अब python का setup कर लेते हैं जल्दी से और कैसे इसमें code करते हैं वह देख लेते हैं python के तीन releases है python 1.x 2.x और 3.x so 1.x deprecated है यह अब use में नहीं है जो 1994 में develop हुआ था यह python का पहला version था 2.x का 2.7 version अभी भी available है और इसका support अभी भी python आपको देता है लेकिन जैसे कि इनके documentation में लिखा हुआ है कि python का यह support जो है वो 2021 तक मिलेगा 2021 के बाद हर एक project को python 3 में switch करना होगा और जो latest version है python 3 का वो है python 3.8 तो हम पूरे application पूरे video series में जिस पर काम करेंगे वो python 3.8 है तो आप भी क्या कीजिए आप python download कर लिए और अपने system install कीजिए कैसे download करेंगे तो python का setup देख लेते है step by step पहले download करेंगे और install करेंगे तो download करने के लिए python की यह official website है that is www.python.org यहां पर जाईए और download वाले section में आपको यह चीज मिल जाएगी तो यहां पर आईए देख लेते हैं यह python की website है और आपको यहां पर जाकर करना है python का setup और यहां यह आपको दिख रहा होगा that is python 3.8 इसको download कर लिए download करने के बाद आपको एक exe file मिल जाएगी exe file के बाद आप यहां पर इसको install कर सकते हैं जैसे यहां पर देख लिए जो मैंने अल्लेडी download करके इसको रखा हुआ है डबल क्लिक करेंगे डबल क्लिक करने के बाद यह install हो जाएगा installation के time पर आप जैसे जैसे step कहता है वैसे वैसे आप सारे steps follow करते जाईएगा और उसके बाद यह आपका complete हो जाएगा बस एक चीज़ दिध्यान रखिएगा कि इंस्टॉलेशन के time पर path याद रखिएगा कि आपने python को install कहां पर किया है जेनरली क्या करते हैं इंस्टॉलेशन में next next और finish कर देते हैं यह याद नहीं रखते हैं कि path कहां पर है path क्यों याद रखना है वह मैं आपको बाद में बताऊंगा तो generally इसकी requirement तब पढ़ेगी तो हम eclipse भी setup करेंगे कि कैसे python का code उसमें किया जाएगा installation हो गया installation होने के बाद आप आपको यहाँ पर window के search box में जाना है IDLE search करना है ideally यह आपको by default integrated development environment for learning देता है python के installation के बाद इसको open कर लिजेगा और यहाँ पर आप डारेक्ट अपना code लिख सकते हैं तो यह python का shell है इसको python का shell कहते हैं और इसको रेपल भी बोलते हैं REPL that is R-E-P-E-L okay REPL तो इस shell पर आप डारेक्ट अपना code लिख सकते हैं बट अगर आपको छोटे बोटे code लिखने हो तो आप यहाँ पर लिख सकते हैं बट अगर आपको अपना पूरा एक application बनाना हो और पूरे functions वगरे बनाना हो तो generally हम इसको use नहीं करते हैं तो आगे दे variable और कोई value store करना हो तो डारेक्ट आप variable का नाम लिखिएगा और जो value उसमें store करना हो लिख दीजेगा यहाँ पर data type का कोई वो नहीं है कि आप पहले data type लिखिए और उसके बाद variable design की लिखिया जैसे हमने पुराने languages में अगर आपने पहले कोई language पढ़ी है तो तो यहाँ अगर आपको डारेक्ट लिखना है तो अब a की value 10 है अगर आप लिखते हैं b is equal to 20 तो अब b की value 20 है और अगर आपको इन दोनों का sum निकालना हो तो आप डारेक्ट लिखेंगे a plus b आपको कुछ भी एक्स्टा लिखने की जरूरत नहीं है that is a plus b और यह प्लस भी और यह method होता है python में output शो करने के लिए आप डारेक्ट प्रिंट और s इसके अंदर पांस कर दीजिए जिस वैरीबिल की value प्रिंट करनी हो आप उसको पांस कर दीजिए वह प्रिंट हो जाएगा चुकि आप यहां पर direct shell पर हैं तो अगर आप print statement यूज नहीं भी करते हैं तो और मै मेरा recommendation है कि जब भी print करना हो तो print function use कीजिएगा कोई भी value print करना हो जैसे मुझे लगता है कि देख करके आपको समझ में आ गया होगा कि python कितना आसान है आपको दो variable declare कर लिया उसका अपने calculation भी कर लिया और जो value आपको print करना तो उस value को print भी कर लिया तो हमने जो सोचा वही हमने यहां पर लिखा तो python बहुत easy है बस आपको एक काम करना है कि जितनी चीज़े मैं बताऊंगा आपको पर दे उतने practice करने है और believe me अगर आपने इतना कर लिया तो python में कोई problem नहीं आएगी अगर इसके बाद भी आपको कोई doubt है कोई कुछ doubt रह जाता है तो आप अपना जो भी comment है जो भी doubt है आप comment box में लिख सकते हैं तो आज के लिए इतना ही रखते हैं कि आज का इतना ही था कि python का introduction installation कैसे करते हैं और एक चोटा सा code आप कैसे ideally में run करते हैं नेक्स सेशन में यह देखेंगे कि कैसे different different id हम use करेंगे python के कोडिंग के लिए और आगे की कुछ और चीज़ें learn करेंगे तो thank you for watching this video future video के लिए प्लीज मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लिजे जैसे कोई नहीं वीडियो अप्रोड होगा आपके पास notification आ जाएगा and don't forget to subscribe and like comment and share the videos thank you bye